अब हमारे समाज में पवित्र होने का क्या मतलब है, उसको समझते रहिएगा। हमारे समाज में पवित्र होने का मतलब कि जो लड़का दारू नहीं पीता है वो दुनिया का सबसे अच्छा लड़का है। कितने लोगों के पति यहां दारू नहीं पीते हैं, जरा हाथ उठाइए तो। अरे वाह, टाटा इधर से। अच्छा, आप लोग अब एक बात बताइए, आप लोग के पति में कोई अवगुण नहीं है? देखिए अब एक हाथ नहीं उठा, सिर्फ ये सर्टिफिकेट हो गया ना। इसीलिए बाइबल कहा फरीसी लोगों से कि तुम ऊपर से तो अपने बर्तन को मांजते हो, साफ करते हो, लेकिन अंदर क्या है तुम्हारे? गंदगी है। बाइबल कहा कि तुम उस कब्र के समान हो जो हर नवंबर में जाके लिपते हो, लेकिन अंदर क्या है? कंकाल है। तो पवित्रताई का मतलब बाइबल ये कहा कि तुम जो मुंह से खाते हो अंदर जाता है, संडास होकर निकल जाता है, लेकिन जो यहां से निकल के यहां आता है उसी से तुम अशुद्ध होते हो। हमारा चलना फिरना उठना बैठना ये दर्शाता है कि हम पवित्र हैं कि नहीं है। जब आपका चलना फिरना उठना बैठना संभल जाएगा तो लोग गैर विश्वासी देख देख के देख देख के विश्वास में आएंगे। इसीलिए यीशु को पृथ्वी पे भेजा गया था कि तुम मेरे निज पुत्र हो, मैं तुम्हें कुर्बान करता हूं। क्यों? क्योंकि जब उसका निज पुत्र कुर्बानी दिया, वो अपने आचरण पर नियंत्रण रखा, तो हम जैसे लाखों लोग यीशु के फॉलोअर हो गए। अब वो चाहता है कि एक राज और कुर्बानी दे, तो राज को देख के हजारों और लाखों लोग और यीशु के फॉलोअर हो जाए। इस श्रृंखला को आप तोड़ रहे हैं, तोड़ रहे हैं अनजाने में। क्यों? बीवी बच्चा नौकरी, बीवी बच्चा नौकरी, बीवी बच्चा नौकरी। प्रभु बोला कि तुम उसके राज और धार्मिकता की खोज करो, दुनिया की तमाम चीजें तुम्हें यूं ही मिल जाएगी। बच्चा ऐसे ही, बीबी, नौकरी, पैसा, गाड़ी, घर, ऐसे ही।